नमस्कार, मैं सबकीशिक्षा में आपका बेहद स्वागत करती हूँ। जहाँ भारत की आबादी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, वहीं बेरोजगारों की संख्या भी हर रोज़ बढ़ती जा रही है। लेकिन अपने राज्य के बेरोजगार युवाओं की मदद करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार लेकर आई है उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन। जी हाँ, इसे अंग्रेजी में कहा जाता है उत्तर प्रदेश स्किल डेवलपमेंट मिशन। इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सभी बेरोजगार युवक और युवतियों को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए प्रशिक्षण केंद्रों में प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत 14 वर्ष से 35 वर्ष तक के युवा आवेदन कर सकते हैं और अगर आप building and other construction worker यानी कि BOCW worker हैं तो आपकी उम्र सीमा है 14 वर्ष से 50 वर्ष तक। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर अपने पसंद का कोर्स चुनना होगा, training प्राप्त करनी होगी और फिर आपको प्लेसमेंट मिलेगी। आपका इस बीच असेसमेंट भी होगा और वो आपको आपके पोर्टल पर दिखेगा। इस योजना के तहत 1380 से भी ज़्यादा कोर्सेज इस वक्त सिखाए और पढ़ाए जा रहे हैं, जिनमें aerospace, agriculture, floriculturist, hatchery, designing, sewing, technician etcetera जैसे कोर्सेज शामिल हैं। इस योजना में आवेदन करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जो कि है www.upsdm.gov.in। और अब ये देखिए, मेरे सामने जो है UP skill development mission की ऑफिशियल वेबसाइट खुली हुई है और यहाँ पर ये देखिए, ये नीचे जो है एक पूरा इतना बड़ा गोला है और लिखा हुआ है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप जो है ये देखिए रजिस्ट्रेशन पर पहुंच गए हैं। यहाँ पर आपको ये देखिए अपनी पिक्चर अपलोड करनी है, अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है और इस तरीके से आपको अपनी सारी जानकारी भरनी है और फिर आगे आगे चलकर जो है सारी अपनी डिटेल्स भरनी है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि सबसे पहले आपको अपनी कैंडिडेट डिटेल्स भरनी है, फिर आपको अदर डिटेल्स भरनी है, फिर आपको अपना एड्रेस भरना है, फिर आपको अपनी बैंक की डिटेल्स जाननी है और फिर आपको अपनी training प्रेफरेंस चूज़ करनी है कि आप कौन सा कोर्स करना चाहते हैं, आप कौन सी फील्ड में जाना चाहते हैं। अब ये देखिए, अब मैं दोबारा से जो है इसके होम पेज पर आ गई हूँ और अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि यहाँ पर ये जो 1380 से भी ज़्यादा कोर्सेज़ हैं, ये कौन-कौन से कोर्सेज़ हैं और इनकी क्या सीन है। तो यहाँ पे हमने select courses, sector and courses पर सिलेक्शन किया है। ये देखिए यहाँ पर नीचे ये देखिए कोर्सेज लिस्ट दे रखी है और यहाँ पर आगे यहाँ पर डिटेल भी दे रखी है। तो ये जो है ये एलिजिबिलिटी है। अभी जो मैंने आपको एलिजिबिलिटी बताई कि 14 वर्ष से 35 वर्ष की उम्र होनी चाहिए या 14 वर्ष से 50 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, ये जो है ये मोटी मोटी उम्र है कि 14 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक की उम्र के लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, लेकिन हर कोर्स की अपनी एक अलग एलिजिबिलिटी भी है। अब यहाँ पर ये जो कोर्स है एरोस्पेस एविएशन Technician, यहाँ पर इसके लिए जो न्यूनतम उम्र है वो 18 वर्ष है। और तो ये जो है यहाँ पर ये कुछ चीज़ें दे रखी हैं। अब यहाँ पे प्रैक्टिस आवर्स, थ्योरी आवर्स और टोटल आवर्स भी बता रखे हैं, यानी कि आपको थ्योरी बुक पढ़ने में आपको 232 घंटे बिताने होंगे। प्रैक्टिस आवर्स जो आपका प्रैक्टिकल होगा उसमें आपको 344 घंटे जो हैं इस कोर्स में बिताने होंगे, तभी जाकर ये कोर्स आपका पूरा होगा। और आगे ये फिर कोर्स कोड वगैरह दे रखा है। और इसी तरीके से ये देखिए यहाँ पर बहुत सारे जो हैं कोर्सेज दे रखे हैं और सब कोर्सेज के आगे उनकी जो है मिनिमम एज लिखी हुई है, उनकी कॉस्ट कैटेगरी और लेवल वगैरह जो है उनका लिखा हुआ है, उनके घंटे लिखे हुए हैं कि किस कोर्स में कितने घंटे जो हैं वो बिताने होंगे। अब आप ये देखिए, ये जो कोर्स है एग्रीकल्चर कोर Technician, यहाँ पर इसकी एज जो है वो 23 साल दे रखी है मिनिमम एज। तो ऐसे कोर्स भी हैं। ये देखिए एक ये कोर्स है एग्रीकल्चर फार्म वर्कर, इसकी 16 साल है उम्र, मिनिमम उम्र। एक है यहाँ पर ये एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र, इसकी मिनिमम उम्र जो है वो 19 वर्ष दे रखी है। तो ऐसे ही सारे कोर्सेज की जो मिनिमम उम्र है और उनमें जितने घंटे बिताने हैं, यह बात सब में अलग अलग है। और इसी प्रकार से सभी कोर्सेज में यह बात भी अलग अलग है कि इंसान जो है वो उस कोर्स के लिए 10वीं पास होना चाहिए, 12वीं पास होना चाहिए, या फिर बिना पढ़े लिखे इंसान भी अगर वो बेरोज़गार हैं तो इस योजना के माध्यम से रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ, अब मैं आपको बता दूं कि इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए, उसके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए और उसके पास अपनी पहचान के सारे ज़रूरी कागजात होने चाहिए। अब वे ज़रूरी कागजात कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले उनके पास अपना आधार कार्ड होना चाहिए, उनके पास अपना निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए जो यह कहे कि वे उत्तर प्रदेश के स्थायी निवासी हैं, उनके पास उनकी बैंक अकाउंट की पासबुक होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ होना चाहिए और उनको अपना मोबाइल नंबर पता होना चाहिए। तो यह थी उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन के ऊपर संपूर्ण जानकारी। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अगर आप उत्तर प्रदेश की और गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में जानना चाहते हैं तो सबकीशिक्षा को अभी सब्सक्राइब करिए, घंटी का निशान दबाना ना भूलें और हमें हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।